है my fire audience मैं wen kexing ले आई हूँ कि राय के पार्टनर का एक और पार्ट, बोले तो 1 month boyfriend का एक और पार्ट। तो चलिए बिना किसी बकवास के कहानी स्टार्ट करते हैं। अपना वी जो लेनी के पास बैठा हुआ था और बातें कर रहा होता है। लैंजन जो साइड में बैठ के फल खा रहा होता है और वी को घूर घूर के देख रहा होता है because लैंजन को ही वी को लाना पड़ा था। तो लैंजन इरिटेट हो गया था क्योंकि वो जब से आया है तब से वो लैनी से ही बात किया जा रहा है। अभी लैनी कहती है, बेटा तुम कुछ खाना चाहोगे? वी कहता है, नहीं मैं ठीक हूँ। लैनी कहती है, शाम का डिनर करते हुए जाना। अपना वी कहता है, अभी तो मॉर्निंग ही हुई है, शाम तक कौन रुकेगा? लैनी कहती है, क्यों नहीं रुकोगे, वैसे भी तुम हमारे घर के होने वाले सदस्य हो, तुम्हें तो रुकना ही पड़ेगा, मैं तुम्हें आज अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी। वी प्यार से ऐसे स्माइल करता है। लैंजन गुस्से में जो एप्पल बाइट करके वी को देख रहा होता है। अभी कुछ कहता उससे पहले किरान कह देते हैं जो अभी जस्ट आए थे। किरान कहते हैं, अगर हमारी मालकिन ने बोल दिया है तो रुकना पड़ेगा, इनके कहने से तो समय भी रुक जाता है, बेटा तुम्हें तो रुकना ही पड़ेगा। अभी किरण वी के पास आके बैठ जाते हैं। वी स्माइल करता है और कहता है, अंकल जी बट इतना देर तक कैसे रुक सकता हूँ? किरण कहते हैं, अरे यार अंकल कहने की ज़रूरत नहीं है, तुम मुझे पापा कह सकते हो। अपना जो वी है ऐसे ही आंखें बड़ी करके देखने लगता है। लैंजन को जो गुस्सा आता है और वो अगेन एप्पल को बाइट करता है गुस्से में। अब लैनी और किरण दोनों ही बोलने लग जाते हैं, जिस वजह से अपने वी को वहाँ पे रुकना ही पड़ता है। अब ये कहानी शिफ्ट होती है यानली पे। यानली जो जिम के अंदर लेट गई थी ऐसे ही एक सोफे पे, बहुत ही थकी हुई गहरी सांस लेके कह रही होती है, ये मैं अटर्नी बनने आई हूँ या फिर फाइटर, इतना कौन थकाता है। अभी वहाँ पर गुजैन आती है जिसने तो जिम कॉस्ट्यूम पहना ही हुआ था, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही होती है। गुजैन एक टॉवल फेंकती है और कहती है, फटाफट मुंह पोछो और पुशअप करो। अपनी यानली कहती है, but Gujian I am really tired, मैं बहुत थक गई हूँ। गुजैन कहती है, first of all call me ma'am and second I can't know about this, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि तुम थक गई हो या फिर नहीं, तुमने कहा है ना तुम मेरी सारी बातें मानोगी, जब तक मुझे नहीं लगेगा कि मैं तुम्हें कुछ सिखाऊं, तुम उसके लायक हो कि तुम मेरे केस में इंटरफेयर कर सको, तब तक तो मैं तुम्हें कोई केस हैंडल करने नहीं दूंगी। तो साबित करो, और साबित करने का यही तरीका है। अपनी जो यानली होती है वो उठ जाती है और कहती है, ओके मैम, और ये कहते ही पुशअप मारने लगती है। अभी गुजैन उसी सोफे पे बैठ जाती है और यानली को घूर घूर के देखने लगती है एंड यानली चुपचाप अपनी पुशअप मार रही होती है। कहानी सिर्फ वैन और जाओ पे होती है। जाओ वैन केसिंग को फुटेज दिखाने लाया होता है। वैन केसिंग फुटेज देख रहा होता है और उसे फाइनली अपने लैन सिचन का वो फुटेज मिल जाता है, वो क्लिप मिल जाता है। वैन केसिंग उस लड़की का चेहरा भी देख लेता है और वो बहुत ही खुश हो जाता है।
वैन केसिंग अपने फ़ोन को बाहर निकालता है और अपनी लियो का फ़ोटो क्लिक करने लगता है। बट जाओ जिसू फ़ोन पकड़ता है और कहता है, तुम मेरी बहन का फ़ोटो क्यों क्लिक कर रहे हो? अब भी वैन केसिंग सौ और वो कहता है, वो तुम्हारी बहन है? जाओ जिसू कहता है, हम एक माँ के नहीं हैं, बट हाँ हम भाई बहन हैं। अब ना वैन केसिंग खुश हो जाता है जाओ जिसू का हाथ पकड़ता है और कहता है, मुझे उससे मिलना है। जाओ जिसू जो हैरान वैन केसिंग का हाथ पकड़ने से उसे थोड़ा अजीब सा भी फील होता है, बट वो हाथ झटकता है और कहता है, क्यों मिलना है? पहले तो मैं फुटेज देखना था, अब मेरी बहन से मिलना है, पर क्यों? नहीं तुम लियो पर लाइन तो नहीं मार रहे हो ना? वैन केसिंग कहता है, अरे पागल, मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ, दूसरे पे क्यों लाइन मारूंगा? जाओ जिसू कहता है, what rubbish. Van केसिंग कहता है, एक महीने के लिए तो हूँ ही ना, नकली हूँ बट हूँ तो सही, और मैं तो उनको भाभी बनाना चाहता हूँ। जाओ जिसू कहता है, भाभी? वैन केसिंग कहता है, हाँ मेरे भाई के लिए मुझे बहुत अच्छी लगी है, सो प्लीज़ मुझे उनसे मिलवा दो, उनकी फ़ोटो दे दो।
अभी ज़ाओ
प्लीज़। मना कर रहा होता है बट वैन केसिंग बहुत ही प्लीज़ प्लीज़ कर रहा होता है और जाओ जिसू उतना ही मना कर रहा होता है। अब कहानी से वापस अपने लैन मैंसन में होती है। लैन जान जो अभी भी गुस्से में वी को देखा जा रहा था। अब लैनी जैसे ही वहाँ से हटती है, किरान भी चले गए थे। अपना लैनजन फटाफट वी के पास आता है और कहता है, यहाँ पे ना तुम्हें भरत मिलाप के लिए नहीं रखा था। अरे नहीं आंटी, इसकी क्या ज़रूरत है, <laughs> ये करना बंद करो और कुछ ऐसा करो कि मेरी माँ तुमसे नफरत करे, नहीं तो वी सोच लेना बहुत ही बुरा होगा। वी गुस्से में खड़ा होता है और कहता है, धमकी दे रहे हो मुझे? और ये कहते हैं लैंजन के करीब जाता है। लैंजन और वी के करीब आता है और कहता है, हाँ धमकी दे रहा हूँ। अभी दोनों की हेड ना आपस में मिल रही होती है और एक दोनों ही एक दूसरे को आंखें दिखा रहे होते हैं। अभी वहाँ पे लैनी आ जाती है जो खांसती है और कहती है, <coughs> मेन होल है ये, यहाँ पे तो ऐसी हरकतें मत करो। अभी लैनी को लग रहा होता है ना कि ये दोनों आपस में प्यार कर रहे हैं, प्यार भरी बातें कर रहे हैं। लैनी को क्या पता कि लैंजन वी को धमकी दे रहा है। अभी जो वी है ना वो लैंजन का कमर पकड़ लेता है, उसे कस के करीब कर लेता है, लाइक साइड से ही उन दोनों का हेड मिल रहा होता है एक दूसरे के हेड से, और कहता है, क्या करूँ आंटी जी, आपका बेटा ना बहुत ही बदमाश है और आधा हाथ तो मेरा है उसको बिगाड़ने में, ये सब्र ही नहीं कर पाता, सिचुएशन नहीं देखता, बस अपनी डिमांड करने लगता है। आ, ये कहते ही लैंजन के पेट में ना चूटी काटता है। लैनी को ये हरकतें अच्छी नहीं लगती है बट वो कुछ कह नहीं पाती है। अभी लैनी वी के पास आती है, उसका हाथ पकड़ती है और सोफे बैठाती है और कहती है, बेटा अभी तुम बैठ जाओ, मुझे तुमसे कुछ बात करना है। मैं ना कल पूजा रखवाने का सोच रही हूँ, तो तुम घर ज़रूर आना। वी कहता है, पूजा?
अपनी लैनी कहती है हाँ घर की शांति के लिए बस ऐसे ही मैं रखती हूँ, पूरी फैमिली इन्वॉल्व होगी, बाहर से कोई नहीं आएगा और तुम भी तो मेरी फैमिली हो तो ज़रूर आना। वी हाँ मैं सर हिला देता है। तो जब अपना लैंजन होता है वो अपने कमरे में जाता है, कमरे का गेट बंद करता है, एक पिल्लो उठाता है, उसे हवा में फेंकता है और खूब तेज पंच मारता है उस पिल्लो पे। वो पिल्लो सीधा दीवार पे जाके लगता है। अपना लैंजन गुस्से में कहता है, हिम्मत कैसे वैसे मेरे कमर पे पंच करने की, उसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं, समझता क्या है वो। We wu xian, मैं तुम्हें, मैं तुम्हें परेशान करके छोड़ दूंगा, I hate you. अभी हमें वी को दिखाया जाता है जो लैनी के पास बैठा होता है, बट वो यही सोच रहा होता है कि वो ऐसा क्या करे कि लैनी उससे नफरत करे, क्योंकि वी जल्दी से जल्दी अपना काम ख़त्म करना चाहता है। अभी हमें शाम का सीन दिखाया जाता है। अपना wen kexing जो भागते भागते कमरे में आता है, लाइक घर के अंदर एंटर करता है और कहता है किरण जी, किरण जी, किरण जी। आ, ये कहते कहते ही वो लैनी से टकरा जाता है। लैनी के हाथ में जो सामान था वो नीचे गिर जाता है। लैनी वैन को देखती है, वैन गुस्से में सॉरी बोलने लगता है और उस सामान को उठाने लगता है और अपने लैनी को पकड़ा देता है। लैनी गुस्से में ही घूरती रहती है और कुछ कहती नहीं और वहाँ से चली जाती है। वैन एक अजीब सा फेस बनाता है और फटाफट किरण के कमरे में जाता है और बिस्तर पे इतना तेज जंप मारता है और कहता है, किरण जी बात तो सुनिए। अपना किरण कहता है, क्या हुआ? वैन कहता है, मैंने उस लड़की का पता लगा लिया। किरण कहता है, क्या सच्ची में? अपना भी अपना वैन कहता है, हाँ सच्ची में। वैन कहता है, अरे मुझे उसकी इंस्टा आईडी भी पता चल गई, अभी फ़ोटो दिखाता हूँ। और ये कहते ही फ़ोन निकालने ही वाला रहता है, तभी किरण कहता है, टेरेस पे जाके देखते हैं, अगर यहाँ पे लेनी आ गई ना तो तुम जानते हो ना क्या होगा। वैन कहता है, हाँ हाँ फटाफट टेरेस पे चलते हैं। किरण और वैन अब टेरेस पे चले जाते हैं। ना वैन अपनी लियो का फ़ोटो दिखाता है किरण को। किरण लियो को देख के कहते हैं, इतनी सुंदर है ये, ये अपने सिचन के साथ बहुत अच्छी लगेगी, सच्ची कह रहा हूँ। अपना जो वैन होता है वो कहता है, सेम पिंच, लियो लंबी भी है, किरण भैया के साथ बहुत अच्छी लगने वाली है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगेंगे। सब जाओ पे होती है, Zhou zishu अपने डेस्क पे अपना सर रख के सोया हुआ था और वो कह रहा होता है, मैंने सही किया लियो का आईडी देख के, सिर्फ आईडी ही तो दिया है, उतनी कोई बड़ी बात तो नहीं होना चाहिए। हाँ बट वो इतने प्यार से कह रहा था, मैं उसको मना नहीं कर पाया, वो कितना इरिटेटिंग है। अब ये कहानी सिर्फ सिचन पे होती है। सिचन की कार ख़राब हो गई होती है और अपना जो फई रहता है वो गया होता है मैकेनिक को बुलाने के लिए। आसपास थोड़े जंगल थे, मैकेनिक मिलना थोड़ा सा मुश्किल था। गाड़ियाँ तो बहुत आ रही थी बट आप जानते हैं कि हेल्प करने वाले बहुत कम लोग होते हैं। सिचन बाहर खड़े थे, अपने फ़ोन को देख रहे थे और वेट कर रहे थे फई का कि फई आखिरकार कब आएगा। अभी ना वहाँ पे एक और कार आके रुकती है जो रेड कलर की थी। अभी उस कार से एक लड़की बाहर निकलती है और अपने कार के टायर को देखती है जो पंचर हो गया था।
वो लड़की उस कार के टायर पे बहुत तेज़ किक मारती है और कहती है डैमेड बट वो कार की डिक्की में जाती है, टायर निकालती है, फिर देखती है तो उसके पास व्हील स्पैनर नहीं था, जो कार की जो स्क्रूप होता है उसे कसने के लिए होता है। और वो लड़की बहुत गुस्से में कार की डिक्की बंद करती है, बट वो टायर निकाल दी होती है। लुओ पास में खड़े सीचन को देखती है जो अपने कार के साइड खड़ा था। लुओ सीचन के पास जाती है और कहती है, hey sorry for disturbing you, क्या आपके पास व्हील स्पैनर है? मेरा कार की टायर पंचर हो गई है, मुझे चेंज करना है, तो क्या आपके पास है? सिचन हाँ में सर हिलाता है और व्हील स्पैनर दे देता है अपने कार से निकाल के। वो स्माइल करती है और कहती है थैंक यू सो मच, और ये कहते ही फटाफट अपने कार का ना टायर चेंज करने लगती है। सिचन कहता है कैन आई हेल्प यू? वो लड़की कहती है not thanks, I can manage. और ये कहते ही वो कार का टायर खुद ही ऐसा ना चेंज कर देती है। काफ़ी लोग कहते हैं कि लड़कियां कार का टायर चेंज नहीं कर सकती है, बट वो कर देती है। वो उसको व्हील स्पैनर देती है और कहती है आपको लगा कि मैं टायर चेंज नहीं कर सकती ना? सिचन कहता है सॉरी बट ऑलमोस्ट लड़कियां नहीं कर पाती है, इसलिए मुझे लगा। वो लड़की हंसती है और कहती है मुझे पता था, वैसे मेरा नाम लियो किन किरान है। अभी ये जो लड़की थी अपनी लियो थी। लियो सिचन के कार को देखती है और कहती है आपका कार ख़राब हो चुका है। सिचन कहते हैं हाँ। अपना लियो कहती है तो आपने कोई मैकेनिक क्यों नहीं बुलाया? सिचन कहता है गया है लेने। लियो कहती है मैं आपकी हेल्प करूँ? सिचन ऐसे ही देखने लगता है। लियो कहती है मैं सच्ची में कर सकती हूँ, मैं बड़ी बड़ी बातें नहीं करती। लियो अपने बाल को ना फोल्ड करके जूड़ा बनाती है, कार का इंजन देखने लगती है एंड वो थोड़ी देर बाद उस कार को सही कर देती है। लियो कहती है कार को चालू करके देखो चल रहा है। अपना सिचन हाँ वैसा हिलाता है और कार को चालू करके देखता है जो एक्चुअली में चल रहा होता है। सिचन कहता है थैंक यू सो मच, आपको तो बहुत कुछ करना आता है। लियो कहती है यस आई एम ऑलराउंडर। वैसे मैंने तो अपना नाम बता दिया, आपने अपना नाम नहीं बताया। अभी अपना सिचन कहता है मेरा नाम लैन सिचन है। लियो कहती है सिचू कितना प्यारा नाम है। अपना लैन सिचन कहता है लैन सिचन, सिचू नहीं। अपनी लियो कहती है मैंने प्यार से तुम्हें सिचू नाम दे दिया, तुम्हें बहुत सूट कर रहा है। और ये कहते ही अपना हाथ आगे ले जाती है हाथ मिलाने के लिए। सिचन क्या करे उसे समझ में नहीं आ रहा होता है, क्योंकि उसको नहीं पता ये वही लड़की है एंड वो रिजेक्ट भी नहीं कर सकता था, वो बहुत ही रूड लगेगा क्योंकि उसने उसकी मदद की है, बट वो फिर भी हाथ नहीं मिलाता है एंड हाथ जोड़ लेता है। लियो ये देख के एकदम हैरान थी, वो हंसने लगती है और कहती है <laughs> लाइक लिटरली में तो मुझे बहुत अच्छे लग गए सिचू।
क्या भी क्यूट हो तुम। और ये कहते ही उसको बहुत प्यार से देखने लगती है। लियो कहती है, ठीक है सिच्चू, हम फिर कभी मिलेंगे, अभी मेरा लेट हो रहा है। लियो अपने कार पे बैठ के अपना कार चलाने लगती है, बट वो सिचन को ही देख रही होती है अपने मिरर के थ्रू। थोड़ी देर बाद फई आता है और कहता है, माफ़ कीजिएगा सर, मुझे कोई मैकेनिक नहीं मिला। सिचन कहता है, कार वैसे ठीक हो चुकी है। अपना फई कहता है, सर आपको करना आता था फिर भी आपने क्यों नहीं किया? अपना सिचन कहता है, मैंने नहीं, किसी ने मेरी हेल्प की है। अपना फई कहता है, thank God, चलिए सर आप बैठ जाइए, मैं कार चलाता हूँ। और ये कहते हैं फई ड्राइविंग सीट पे बैठ जाता है और सिचन उसके पास वाले सीट पे बैठ जाता है। अब सिचन घर चला जाता है। आप सबको पता होगा कि वी आज यहीं पे खाना खाएगा, तो वी भी वहीं पे रहता है, पूरी फैमिली वहीं पे रहती है। लैनी जब खाना निकालती है तो वैन का ना एक अलग प्लेट है वहाँ पे। ये देख के वी हैरान रहता है कि अलग प्लेट क्यों है यहाँ पे वी के अपने वैन के लिए। वैन लैंजन के तो बहुत ही दूर बैठता है और उसको अलग प्लेट भी मिला हुआ है। वी जब वैन को ऐसे ही देख रहा होता है, लैनी कहती है, बेटा खाना स्टार्ट करो ना। वी हाँ मैं शरीर ला के खाना स्टार्ट करने लगता है। लैंजन जो वी को गुस्से में देख रहा होता है, अपना वी जिसको खाना बहुत अच्छा लग रहा होता है, बट लैंजन के ऐसे घूरने की वजह से वो कहता है, खाना कितना गंदा बना है, आखिरकार किसने बनाया है? अब भी सारे वी की तरफ देखने लगते हैं। वी ऐसे थोड़ा सा कहता है कि आ, आपके घर में तो नौकर खाना बनाते होंगे ना? लैनी कहती है, नहीं बेटा, खाना मैं बनाती हूँ। वी कहता है, ओ बड़ा अजीब लग रहा है, कोई टेस्टी नहीं है। अभी वी ऐसा इसलिए कह रहा होता है ताकि लैनी उससे नफरत करे, बट लैनी कहती है, कोई बात नहीं बेटा, मैं नेक्स्ट टाइम ना इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगी। कोई तो है जो सच बोल रहा है, बाकी सब तो हमेशा कहते रहते हैं ठीक है ठीक है ठीक है। मतलब इतने साल से मैं अच्छे खाना बना रही हूँ, ये पॉसिबल हो सकता है क्या? ये झूठी तारीफ़ करते रहते थे। मुझे सच्चे लोग पसंद हैं, जैसे तुम हो। लैनी वी के गाल पे हाथ रख लेती है और फेरने लगती है और स्माइल करती है। रंजन जो गुस्से में ब्रेड का टुकड़े कर रहा होता है, लाइक रोटी के टुकड़े करके खा रहा होता है, चबा रहा होता है बहुत तेज़ तेज़, और मन में कह रहा होता है ये कुछ भी करे पर मम्मी को ये अच्छा ही लग रहा है, और मेरी वेंकिंग कुछ भी करती मम्मी को हमेशा ख़राब ही लगता था। अभी जो लैंजन रहता है बहुत ही ज़्यादा तेज़ चबा रहा होता है। फिर कहानी सिर्फ अपनी यानली पे होती है। यानली बैठी हुई होती है अपना मील लेके खाना खाने के लिए, क्योंकि वो बहुत ही थक गई थी। यानली कहती है धीरे से ही, आज तो बहुत थक गई, इतना थकान तो घर के काम करने पे भी नहीं होता।
जितना मुझे गुजियान ने थका दिया, बट मैं हार नहीं मान सकती। और ये कहते ही खाने वाली ही रहती है, तभी सामने से प्लेट छीन लिया जाता है। अपनी यानली जो होती है देखती है सीधा, और गुजियान भी। गुजियान यानली को दूसरा प्लेट देती है और कहती है ये खाना खाओ, हेल्थ अच्छा रखने के लिए सादा खाना खाना चाहिए, इतना चटपटा नहीं। अब ये जो अपनी यानली होती है वो देखती है कि प्लेट में बहुत ही सादा खाना था और उसको चटपटा खाने का बहुत ही शौक है, लाइक उसे स्पाइसी खाना पसंद है, बट गुजियान ने उसे पूरा फीका खाना दे दिया होता है। अपनी गुजियान बोलती है क्या हुआ, नहीं खाना चाहती? अपनी यानली कहती है नहीं, आपने इतने प्यार से दिया है तो खाना तो पड़ेगा ही ना। और ये कहते ही खाने लगती है। गुजियान मुंह बनाती है और बैठ जाती है वहीं पे, और जो यानली का खाना होता है स्पाइसी सा खाना, वो खुद खाने लगती है। यानली जो एक पपी सा फेस बना के गुजियान को देख रही होती है और गुजियान बड़े चाव से खाना खा रही होती है। अभी हमें लियो को दिखाया जाता है जो अपने कमरे में थी और उसके कमरे में ना एक बहुत ही बड़ा बॉक्सिंग पंचिंग बैग था और वो उस पर पंचेस कर रही होती है। अभी लियो ने हाफ ड्रेस पहना होता है और वो बहुत अच्छी लग रही होती है। लियो उस पंच बैग को बहुत ही तेज़ पंच मार रही होती है। लियो रुकती है और कहती है हाँ सिचू। अभी जो लियो होती है वो अपने फ़ोन उठाती है एंड इंस्टा खोल के लैन सिचन डालती है और बहुत ही ढूंढने के बाद उसे लैन सिचन की आईडी मिल जाती है। अभी अपनी जो लियो होती है वो पूरी सिचन की फ़ोटो देखने लगती है, लाइक करती है एंड कमेंट भी करती है। अभी ये जो आईडी है ना वो फेक आईडी है, रियल आईडी नहीं है अपने लियो की। तो एक फ़ोटो डाउनलोड करती है, गैलरी में फिर ओपन करती है, हाथ को फोल्ड करती है, लाइक फ़ोन को रख के हाथ को फोल्ड करके कहती है बंदा हम्बल है, क्यूट है, स्वीट है, मुझे तो इससे बात करनी ही पड़ेगी। हाँ सिचू तुमने बहुत बड़ी गलती कर दी, इतना हम्बल इतना क्यूट पर्सन बन के और मेरी मदद करके। मुझे जो अच्छा लगता है मैं उसको पाने की बहुत कोशिश करती हूँ एंड ऐसा हुआ तो नहीं है कि लियो को कोई अच्छा लगे, बट तुम तुम में अलग ही बात है। अब हमें वापस से लैन मैंसन दिखाया जाता है। लैनी जो अपने लैनजन को बोल रही होती है कि विभूजन को घर छोड़ दो, और लैनजन जो हाँ मैं सर हिलाता है और वी को घर छोड़ने के लिए चला जाता है। वो जैसे ही कार में बैठता है और थोड़े आगे जाता है तो कहता है नौकर बना के छोड़ दिया है, लाओ ले जाओ, क्या तमाशा है, और तुम कुछ करोगे या फिर नहीं। अभी भी गुस्से में कहता है कर रहा हूँ ना, खाने की बेइज्जती इसलिए तो की थी, नहीं तो तुम्हारी मम्मी कितनी स्वादिष्ट खाना बनाती है, बहुत ही अच्छा लगा मुझे। लैनजन कहता है मुझे पता है मेरी माँ बहुत अच्छा खाना बनाती है, बट मेरी माँ को हो क्या गया है, तुम कुछ भी करो माँ को अच्छा लग रहा है, और मेरी बहन कुछ भी करती थी माँ को ख़राब लगता था। अपना वी कहता है एक्चुअली में मेरा चार्म ही ऐसा है, मैं इतना अच्छा जो हूँ।
लैंजन अभी वॉमिटिंग जैसा फेस बनाता है, लाइक वो वॉमिटिंग करने वाला है। अपना वी कहता है क्या हुआ? लैन कहता है इस बात से ना मुझे उल्टी आने लगे, तुम अच्छे हो, <laughs> सपना देख रहे हो क्या? वी कहता है ओह hello I am very handsome. लैंजन कहता है हाँ तो एक काम करो ना, अपनी खूबसूरती का अचार डाल लो। वी कहता है अचार से तुम्हारा विचार खराब हो गया तो क्या पता तुम मुझसे प्यार करने लगो और तुम, मैं नहीं पता, मैं तुम जैसे लड़की को तो कभी एक्सेप्ट करूँगा ही नहीं। अपना लैंजन कहता है ओह जैसे मैं तुम्हें एक्सेप्ट कर लूँ, लाइक तुम दुनिया के एक आखिरी लोते इंसान भी होगे ना, बट मैं फिर भी तुम्हें कभी पसंद नहीं करूँगा। वी कहता है सेम पिंच। अभी दोनों ऐसे ही लड़ते लड़ते वी के घर पहुंच जाते हैं और इनफैक्ट थोड़े घर से आगे ही चले गए होते हैं। लैंजन फिर जब रोड पे ध्यान देता है तो देखता है कि वो कुछ ज़्यादा ही आगे आ गया है, तो फिर वो अपनी कार पीछे करता है और वी को उसके घर छोड़ता है। वी भी लास्ट टाइम भी लाइक गेट के बाहर निकलते हुए भी लैंजन को टोंट मार के ही जाता है और लैंजन भी कम नहीं था। लैंजन कार चला रहा होता है और वी अंदर जा रहा होता है, बट फिर भी दोनों लड़ रहे होते हैं चिल्ला चिल्ला के। अभी हमें वैन को दिखाया जाता है। वैन को जाओ ने अपने घर बुलाया था क्योंकि मम्मी चाहती थी, मतलब फूमोंग चाहती थी। वैन अब किरण से कहता है कि वो बाहर जा रहा है और किसी से नहीं कहता है और अपने जाओ जिसू के घर चला जाता है। ऐसे ही वैन आता है, फूमोंग खड़ी हो जाती है और कहती है कब से वेट कर रही थी बेटा तुम्हारा। वैन कहता है I am really sorry, late हो गया। फूमोंग कहती है कोई बात नहीं, चलो अब बैठ जाओ। अब ना वैन बैठ जाता है। फूमोंग अब ना खाने को लाती है। वैन कहता है मेरा पेट भर चुका है। अब नी फूमोंग कहती है क्या तुम खा के आ गए हो? मैंने कितने प्यार से तुम्हारे लिए खाना बनाया था। सब जाओ की गलती है। जाओ जो वहाँ पे खड़ा रहता है वो कहता है मेरी क्या गलती है मम्मा। फूमोंग कहती है मैंने पहले ही कहा था ना वैन को जल्दी बुला लेना, देखो इसने तो खाना खा लिया, मेरा खाना बनाया हुआ बेस्ट हो जाएगा अब। फूमोंग बहुत ही सैड सा फेस बना लेती है। वैन कहता है मैं खा लूँगा, आप टेंशन मत कीजिए, मेरे से जितना खाया बनेगा ना मैं खा लूँगा। फूमोंग स्माइल करती है और कहती है हाँ थैंक यू, वैसे ना मैं बहुत पहले खाना बनाती थी, बीच में मैंने छोड़ दिया था, बट मैंने स्पेशली तुम्हारे लिए बनाया है। ज़ाओ जिसू जब डाइनिंग टेबल पर बैठता है और कहता है इसी बात का तो गम है, मेरे लिए नहीं बनाया बट मेरे बॉयफ्रेंड के लिए बना लिया। अपनी जो फूमोंग रहती है ज़ाओ के गाल पे हाथ फेरती है और कहती है इतनी जेलसी फील मत करो बेटा, तुम्हारा ही बॉयफ्रेंड है, तुम्हारी ही पसंद है। ज़ाओ जिसू हाँ कर देता है, बट फूमोंग क्या जाने वैन केजिंग ज़ाओ की पसंद नहीं है। फूमोंग खाना निकाल देती है। वैन खाने वाला था तभी फूमोंग कहती है अरे मैं अपने हाथ से खिलाऊंगी। वैन कहता है मैं खा लूँगा। फूमोंग कहती है चुप, एकदम चुप। और ये कहते ही उसको बहुत ही प्यार से अपने हाथ से खाना खिलाने लगती है। अपने वैन केजिंग के आंखों से आंसू आने लगते हैं because उसे किरान का प्यार तो मिला है, लाइक एक फादर का प्यार उसने ले लिया है, बट एक मदर का प्यार वो कभी ले नहीं पाया है, क्योंकि लैनी ने कभी भी उसको अपने हाथों से खाना नहीं खिलाया है। जब से उसने होश संभाला है तब से तो बिल्कुल नहीं, जो फूमोंग खिला रही होती है। वैन की आंखों में आंसू देख के जाओ जैसे वैन की आंखों में देखने लगता है। फूमोंग कहती है मिर्ची लग रहा है क्या, पानी पी लो। यार मैं हमेशा स्पाइसी क्यों बनाती हूँ, एक्चुअली मैं बहुत स्पाइसी हूँ ना इसलिए। वैन हल्का सा हंसता और कहता है बिल्कुल नहीं, ये चरखा नहीं है, ये तो कसम से बहुत ही स्वादिष्ट बना है, मैंने इतना स्वादिष्ट खाना कभी नहीं खाया होगा। अभी वैन के बातों में रोना देख के जाओ जिसको कहता है हाँ ठीक है बस करो, पानी पियो अब चुपचाप, नहीं तो गले में अटक जाएगा। वो मंग कहती है डांट रहे हो मेरे सामने, तुम्हें पता है ना वैन केजिंग मुझे कितना पसंद आ गया है, ये तो मेरे दूसरे बेटे जैसा है। अभी वैन स्माइल करता है और कहता है हाँ बहुत डांटता है मुझे, बहुत ज़्यादा। अभी वैन ना झूठी झूठी बातें बना रहा होता है और जाओ बीच में कुछ बोल भी नहीं पा रहा होता है। जाओ जैसे वो फटाफट प्लेट से एक निवाला निकालता है, वैन के मुंह में डाल देता है और कहता है कि चुप रहो अब तुम, पोल मत खोलो माय क्यूट बॉयफ्रेंड। अभी जाओ जैसे ना दांत पीसते पीसते बोल रहा होता है अजीब सा इम्प्रेशन दे के। वैन स्माइल करता है और कहता है ठीक है ठीक है नहीं खोलूँगा तुम्हारी पोल। और ये कहते ही अजीब सा स्माइल करता है। जाओ जिसको जो इरिटेटिंग सा फेस बना लेता है। फुमोंग कहती है जाओ तुम क्यों नहीं खा रहे, तुम भी खाओ, तुम्हारे लिए भी बनाया है। वह अपना जो जाओ रहता है वो कहता है नहीं आप अपने वैन केसिंग को खिला दीजिए। फुमोंग कहती है कितने जल कुकड़े इंसान हो, खाओ चुपचाप। और ये कहते ही जाओ के लिए भी खाना निकाल के देती है एंड एक निवाला उसे अपने हाथ से खिलाती है, फिर बोलती है कि खुद खा लो, और जाओ खाने लगता है। अभी जो वैन रहता है ना वो भी फुमोंग को खाना खिलाता है और फुमोंग स्माइल करती है। अभी जो जाओ जिसु रहता है उसे गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वैन केजिंग उसकी माँ से बहुत चिपक रहा होता है। अभी जाओ जिसु ना अपनी माँ को अपने हाथ से खाना खिलाने लगता है और वैन केजिंग भी, लाइक दोनों का कंपटीशन चल रहा होता है और फुमोंग बीच में फंस जाती है। फुमोंग कहती है हे तुम दोनों भूल रहे हो मैं मॉडल और एक्टर दोनों हूँ, मुझे अपना हेल्थ मेंटेन करके चलना पड़ता है ना, तो प्लीज़ मुझे कम खिलाओ। वैन और जाओ हंसने लगते हैं, फुमोंग भी फिर हंसने लगती है। खाना खाने के बाद थोड़ी देर बाद जब वैन जाने का बोलता है तो फुमोंग कहती है हे तुम यहीं पे क्यों नहीं रुक जाते। फुमोंग की बात सुन के वैन कहता है कैसे रुक सकता हूँ। जाओ कहता है हाँ मम्मा ये मेरा अपार्टमेंट है, यहाँ पे सिर्फ दो ही कमरे हैं। फुमोंग कहती है तो क्या हुआ, मैं अलग कमरे में सो जाऊंगी, तुम दोनों साथ में सो जाना। वैन और जाओ का फेस बन जाता है। फुमोंग कहती है अरे मैं बहुत ही मॉडल हूँ, नो टेंशन, जाओ जाओ सो जाओ मेरे प्यारे बच्चों। वैन कहता है नहीं मुझे जाना चाहिए। फुमोंग कहती है कम ऑन वैन, क्या तुम मेरी इतनी बात नहीं मानोगे, मैंने तुम्हें बच्चा बोला है अपना, लाइक मैं तुम्हारी माँ जैसी हूँ, अपनी माँ की बात नहीं मानोगे? और ये कहते ही फूमोंग एक सैड सा फेस बना लेती है। Zhou zishu जो पीछे से ना कर रहा होता है कि नहीं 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 मत रुकना, बट फूमोंग का फेस देख के वैन कहता है कि मैं रुकने के लिए तैयार हूँ। फूमोंग स्माइल करती है। फिर अभी हमें जाओ और वैन को दिखाया जाता है जो कमरे में खड़े थे और बिस्तर को देख रहे होते हैं। Zhou zishu बोलता है चुपचाप सोफे पे सो जाना। वैन कहता है मैं सोफे पे क्यों सोऊं? जाओ कहता है क्योंकि तुम मेरे घर पे रुक रहे हो, मैं नहीं, मना किया था ना मैंने तुम्हें। वैन केजिंग कहता है हम्म, फूमोंग मम्मी बहुत प्यार से बोल रही थी। अपना जाओ कहता है मम्मी सुन लो, हक मत जताना, मेरी माँ है, इज़ माय मदर। अपना वैन केजिंग कहता है मुझे क्या करना है, बट वो मुझे कितने प्यार से बेटा बोलती है, मैं तो उनको अपनी माँ जैसा ही मानता हूँ और सच बोलूँ उनके साथ रहने के लिए मैं तुमसे सच्ची में शादी कर सकता हूँ। और ये कहते ही वैन केजिंग जाओ की तरफ देखता है। जाओ को एक अजीब सी फीलिंग होती है, वो वैन केजिंग को धक्का दे के खुद बिस्तर पे सो जाता है और कहता है बिल्कुल पास में मत आना मेरे, और ये कहते ही बिस्तर ओढ़ लेता है। वैन केजिंग कहता है I don't care about this, हम दोनों लड़के हैं। और ये कहते ही अपना स्लीपर उतार के बिस्तर पे सो जाता है। अब दोनों ना बिस्तर में धक्का मुक्की करने लगते हैं कि जगह दो चुपको मत, और वैन भी कह रहा होता है कि जगह दो चुपको मत, और दोनों ऐसे ही लड़ने लगते हैं। हमें मिडनाइट का सीन दिखाया जाता है। वैन जो बहुत ही गहरी नींद में रहता है, जाओ की नींद खुल जाती है क्योंकि उसे प्यास लगा रहता है। Zhou zishu जब उठता है पानी पीता है, फिर जब अपने बिस्तर पे जाके वापस से लेटता है तो, तो उसकी नज़रें वैन पे पड़ती है। वैन जो सोते हुए बहुत ही अच्छा लग रहा होता है। Zhou zishu थोड़ी देर वैन को देखता है, स्माइल करता है एंड अपनी फेस वापस दूसरे साइड में करके सो जाता है। अब हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है। आप सबको जैसे पता ही है लैनी ने यहाँ पे पूजा रखवाया है अपने साइड, जिसमें उसके घर के मेंबर ही रहेंगे, बस पंडित आएंगे। तो लैनी उन्हीं पूजा की तैयारी कर रही होती है। वी जो आ गया होता है और वी को लाने के लिए लैंजन ही गया था, जिस वजह से लैंजन गुस्से में था। अभी जो लैनी होती है वी को एक कुर्ता देती है और कहती है कि तुम ये पहन लो, आज पूजा है बस इसलिए, नहीं तो मैं तुम्हें जिद नहीं करती। अपना वी कहता है ठीक है, बट मैं चेंज कहाँ पे करूँ? लैनी कहती है अपने होने वाले पति के कमरे में। वी का फेस अजीब सा हो जाता है। लैनी हंसती है और कहती है अरे शर्माने की ज़रूरत नहीं है, लैंजन का कमरा सीधा जाके लेफ्ट है, तो ठीक है जाओ फटाफट चेंज करके आ जाओ। अभी वी कुछ नहीं कहता, उस कुर्ते को पकड़ के चला जाता है लैंजन के कमरे में ड्रेस चेंज करने के लिए। लैंजन जो अभी गुस्से में बैठा था और ट्राइफर बना के छोड़ दिया है, कल से मैं ना सिचन भैया के साथ ही चला जाऊंगा काम पे, कम से कम मुझे ये सब तो नहीं करना पड़ेगा। लाइक सच्ची में? हाँ। और ये कहते हैं गुस्से में बैठा हुआ था। फिर वो तकिए को देखता है और कहता है मुझे ना तुमसे नफरत होती जा रही है। और ये कहते हैं उस पिल्लो पे बहुत तेज़ मारने लगता है वी का फेस इमेजिन करके। अभी वी आता है तो देखता है कि लैंजन पिल्लो पे इतना तेज़ मार रहा है। वी कहता है बस करो बेचारे उस तकिए की जान लोगे क्या। अपना जो लैंजन होता है ये वॉइस सुन के देखता है और कहता है तुम मेरे कमरे में क्या कर रहे हो, निकलो मेरे कमरे से। वी कहता है मुझे आने का शौक नहीं था, आंटी लैनी ने कहा कि मैं यहाँ पे आके कपड़े चेंज कर लूँ इसलिए मैं आया हूँ। और ये कहते ही जो अपना वी होता है आगे आता है एंड वो जो कुर्ता रहता है बिस्तर पे रख देता है। लैंजन कहता है बिल्कुल नहीं, निकलो मेरे कमरे से, बहुत कमरा है, वहाँ पे जाके चेंज करो। अपना वी कहता है अच्छा तो ये बात ना लैनी के सामने कह दो, फिर मैं दूसरे कमरे में चेंज कर लूँगा। लैंजन कुछ नहीं कह पाता है। वी कहता है मुँह हो गई ना बंद तुम्हारी, अब निकलो कमरे से, मुझे ड्रेस चेंज करना है। लैंजन कहता है मैं कमरे से निकलूँ? अपना वी कहता है तो क्या तुम मुझे ड्रेस चेंज करते हुए देखना चाहते हो, इतने हपसी हो। लैंजन कहता है अब ये हपसी क्या है, ये तुम कौन से वर्ड यूज़ करते रहते हो, चमड़ी गिरी, हपसी, कौन से प्लानट से आए हो तुम। वी कहता है अब कमरे से फटाफट निकल जाओ, नहीं तो आंटी लैनी ही बताएगी कि मैं कौन से प्लानट से आया हूँ। लैंजन गुस्से में ना कमरे से बाहर निकलने लगता है। वी जो गेट बंद कर देता है। लैंजन गुस्से में कहता है इसने मुझे मेरे कमरे से बाहर निकाला, इसको मैं तो छोड़ूंगा नहीं। और ये चमड़ीगिरी का मतलब क्या है, और अब ये नया वर्ड हपसी, इसको तो मैं, और ये कहते ही लैंजन गुस्से में नीचे जाने लगता है। ये कहानी सिर्फ अपने Zhou zishu पे होती है। Zhou zishu जो सो रहा होता है वो अपनी आंखें खोलता है तो एकदम हैरान हो जाता है क्योंकि wen kexing अभी शर्टलेस था, वो भी नहा के आया था। ये देख के Zhou zishu चिल्लाता है और कहता है आ, ये क्या कर रहे हो, ये क्या बदतमीजी है, तुमने ऊपर का पहन क्यों नहीं रखा है। वैन कहता है नहा के आया हूँ, कपड़े बाहर थे मेरे। अपना जो Zhou zishu है उस कपड़े को देखता है और कहता है ये मेरे कपड़े हैं, और ये कहते ही उस कपड़े को पकड़ लेता है। अपना जो वैन रहता है बड़े प्यार से Zhou zishu के पास आता है, उस कपड़े को लेता है और कहता है फूमंग मम्मी ने बोला कि मैं वेयर कर सकता हूँ इसलिए मैंने ले लिया। अपना Zhou zishu कहता है मम्मी भी ना मेरे कपड़े किसी को भी दे देंगी, और ये कहते ही बिस्तर से उठता है। wen kexing जिसने पैंट पहन लिया होता है अभी वो शर्ट पहन रहा होता है। अपना जो Zhou zishu रहता है वो कहता है वैसे शरीर के बहुत पतले हो, खाना खाया करो या फिर जिम जाया करो। अपना जो वैन रहता है वो ये सुन के कहता है ओम फो कह भी कौन रहा है जो खुद खली का बेटा हो ना, खुद के शरीर देखिए जो दूसरों के शरीर को कह रहे हो, मेरे शरीर वैसे ठीक भी है। अपना Zhou zishu कहता है हाँ जैसी भी है तुमसे तो अच्छी ही है। wen kexing कहता है हाँ मुझे नहीं लगता। Zhou zishu अब गुस्से में अपना शर्ट खोल देता है और कहता है, ये देखो मेरी बॉडी देखो और खुद की बॉडी देखो। wen kexing Zhou zishu की बॉडी देख के देखता रह जाता है, उसके करीब आता है, उसकी बॉडी को छूने लगता है एंड जो उसका चेस्ट होता है उसे दबाने लगता है। ये हरकत बहुत ही अनोइंग थी Zhou zishu के लिए, उसको बहुत अजीब सा फील हो रहा होता है एंड wen kexing bar bar press करके कह रहा होता है, सच्ची में यार सॉलिड बॉडी है तुम्हारी, कितने देर तक जिम करते हो। अभी जो Zhou zishu रहता है ना wen kexing को साइड करता है और कहता है कितने अजीब हो तुम, ऐसी हरकतें कौन करता है, और शर्ट पहन के बाहर चला जाता है। अभी wen kexing कहता है मैंने क्या किया, वैसे उसकी बॉडी यार कितनी मस्त थी। और अभी जब वैन कहता है ना कितनी मस्त थी, तो वो अपने हाथ को ऐसे हिलाता है जैसे वो अभी भी Zhou zishu की जो बॉडी है प्रेस कर रहा हो। Zhou zishu जो बाहर जा रहा होता है और कहता है हे भगवान वो कितना अजीब है, ऐसे कोई किसी की बॉडी कैसे छू सकता है जब उसको पता हो कि वो इंसान गे है। लाइक लिटरली में वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता है। हमें लैन मैंसन में वापस दिखाया जाता है लैनी जो wen kexing पे गुस्सा थी क्योंकि वो घर नहीं आया होता है। अभी थोड़ी देर बाद जब wen kexing आता है तो लैनी कहती है कहाँ गए थे, घर क्यों नहीं आए तुम, इतना लेट आ रहे हो, तुम्हें पता है ना कि आज पूजा है। अब ना wen kexing कुछ कहता उससे पहले किरण कहता है उसकी गलती नहीं है, उसने मुझसे कहा था, बस वो थोड़ा सा लेट हो गया, ये उसकी गलती है, बट वो उतना भी लेट नहीं हुआ है। लैनी फिर कहती है ठीक है तुम नहा लो। अपना वैन कहता है मैं नहा के आया हूँ। लैनी कहती है तो ठीक है पूजा में शामिल हो जाओ। और ये कहते ही आगे आता है wen kexing। अभी wen kexing की नज़रें पड़ती नहीं हैं एंड वो लैनजन के हाथ पे ही हाथ रख लेता है। लाइक आज के दिन वो चारों ही पूजा करेंगे भगवान का, लाइक अपनी गुजियान भी आई हुई होती है वहाँ पे, सारे ही बच्चे पूजा करेंगे, लाइक बच्चे बच्चे, लैन और लैनी बीच में नहीं आएगी। पहले एक साथ में चारों बच्चे आरती दिखाएंगे। अभी वी भी उनमें ही शामिल था। अभी wen kexing गलती से ना लैंजन वाले साइड में चला जाता है और लैंजन के हाथ को टच कर लेता है। लैनी ये देख के अपने वैन को थोड़ा सा पीछे करती है। वी ये बात नोटिस करता है एंड वो रुकता नहीं और पूछ लेता है ये चल क्या रहा है, कल भी मैंने देखा था कि वैन का प्लेट अलग था एंड आज ये गुजन एक अजीब सा फेस बना रही होती है क्योंकि उसको तो अपनी माँ की ये हरकतें बिल्कुल पसंद नहीं हैं। लैनी कहती है अरे वो बेटा छोड़ो ये सब, तुम पूजा करो ना। वी कहता है मैं जानना चाहता हूँ कि आखिरकार बात क्या है। लैनी इस बात को टालना चाहती थी बट गुजन मुँह फटे और वो सारी बातें बता देती है।
अभी लैनी गुस्से में गुजैन को देखती है, अपना जो वी रहता है वो कहता है, ये तो अंधविश्वास है। लैनी वी की तरफ देखती है, वी कहता है, हाँ ये अंधविश्वास है, आप तो इतने भगवान को मानते हो, फिर भी आप इस बात पे कैसे ही मान सकते हो? भगवान कभी किसी को अलग नहीं रखता है। ये जात पात, ये ऊंच नीच, ये सारे इंसानों के बनाए हुए खेल है, भगवानों ने नहीं किया है। और वो कौन पंडित था जिसने ये कह दिया? मैं इस बात को मान ही नहीं सकता, ये सरासर झूठ है। भगवान विश्वास बनाते हैं और अंधविश्वास इंसान। वो पंडित ने बस एक अंधविश्वास फैलाया है। आप एक बार वैन को लैंजन के साथ रख के तो देखो, मुझे पूरा यकीन है कुछ बुरा नहीं होगा। अपनी लैनी कुछ नहीं कह पाती है। वी लैनी के हाथ पे हाथ रखता है और कहता है, आपको मेरे पे विश्वास नहीं है? मैं भी आप जितना ही गॉड को मानता हूँ। अगर आपको थोड़ा सा भी भगवान पे विश्वास है ना, तो प्लीज़ एक बार ट्राई करके देखिए। अभी लैनी हाँ कह देती है कि वैन लैंजन के साथ पूजा ही करेगा, लाइक वो अब उसके साथ रह सकता है, उसे छू वू सकता है। वैन ये सुन के स्माइल करता है और कहता है, थैंक यू सो मच. अभी जो वी है ना, वो वैन का हाथ पकड़ता है, लैंजन के हाथ पे अपना उसका हाथ रखवाता है एंड उसको साथ में ही पूजा करने को बोलता है। अब वो चारों ही अलग-अलग, मतलब अलग-अलग नहीं, साथ में सब पूजा करने लगते हैं। बट वैन के सिंह लैंजन के साथ पूजा कर रहा होता है, लाइक उन दोनों ने ही थाली पकड़ रखी होती है, उन दोनों का हाथ मिल भी रहा होता है। गोजान स्माइल करती है, सीचन भी स्माइल करते हैं। अपना लैंजन भी बहुत खुश था वी के इस बात से कि मतलब उसके कहने पे लैनी मानी तो सही। अपना जो किरण रहता है ना, वी को बहुत प्यार से देखता है, मन में ही कहता है, शायद मेरी मन्नत पूरी हो गई, कोई दूसरा इंसान आ गया घर में जो लैनी के बातों का जवाब दे पाए। तुम बहुत ही अच्छे हो वी. मतलब उस समय से जो अंधविश्वास फैला था तब से आज तक कभी ठीक नहीं हो पाया। तुमने एक पहल तो की है, मैं बहुत खुश हूँ। किरण अब अपने वैन को देखता है और कहता है, मैं वैन के लिए बहुत ही अफसोस फील करता था बचपन से ही, पर मेरा मुंह बंद था। गलती मेरी भी थी जो मैंने अपना मुंह बंद रखा, पर मैं कुछ बोल ही नहीं पाता था क्योंकि एक माँ की ममता बीच में आ जाती थी, क्योंकि लैंजन बहुत ही मुश्किल से पैदा हुआ था। अभी मैं आपको थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में समझाने वाली हूँ। जो लैंजन है ना, वो जब लैनी के पेट में ही था तब से ही उस बच्चे पे खतरा था, लाइक बीमार रहना। डॉक्टरों ने कह दिया था कि बच्चा पैदा हो भी गया तो पैरालाइज होगा और वो तो पैदा हो ही नहीं पाएगा। लैंजन पे खतरा ही खतरा था बचपन से। फिर लैनी को ना कोई एक पंडित के बारे में बताता है जो इंडिया में है, एंड लैनी उस पंडित के पास जाती है और वो पंडित बहुत ही ओल्ड था और उस पंडित ने ना कह दिया था कि जो अपना लैंजन है वो ज़रूर पैदा होगा बच्चा, तुम टेंशन मत करो, तुम बस अपने आप पे विश्वास करो, इस बच्चे को गिराना मत।
लैनी जो लैंजन को पहले से ही नहीं गिराना चाहती थी, पंडित के बाद से वो और भी डट जाती है कि वो बच्चा पैदा करके ही रहेगी। एंड जो लैंजन होता है वो इंडिया में ही पैदा होता है उसी आश्रम में, और उस पंडित का आशीर्वाद भी वो लेता है और वो पंडित बहुत ही ओल्ड था। अभी लैंजन के ना तबीयत ठीक रहने लग गई थी, लाइक जो डॉक्टरों ने कहा था कि लैंजन बीमार ही रहेगा पैदा होने के बाद, पैरालाइज हो जाएगा, फिर बीमार ही चलता रहेगा या फिर वो मर ही जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं था। लैंजन का हेल्थ एकदम सही था, वो बहुत ही फिट था। लाइक सिचन जब पैदा हुआ था उससे भी फिट अपना लैंजन था। किरण को वापस दिखाया जाता है जो लैनी की तरफ देखता है और कहता है, लैनी तुम उस इंसान से नफ़रत करने के चक्कर में एक मासूम से बच्चे की ज़िंदगी के साथ खेला है। तुमने कभी उसको वो प्यार नहीं दिया जो वो चाहता था। तुम्हारी बहन चाहती थी कि तुम wen kexing को प्यार दो, पर तुम उस आदमी से नफ़रत करने के चक्कर में एक मासूम से बच्चे की दर्द नहीं देख पाए। गुओ ऊपर से रोती होगी ये देख के। और मैं भी बहुत रोती हूँ जब मुझे पता चलता है कि लोग वीडियो देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, कमेंट नहीं करते, तो यार लाइक कमेंट कर दिया करो। एंड हम मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, और नेक्स्ट पार्ट में अपने wen kexing का बचपन दिखाया जाएगा, लाइक वो कैसे आया है और अपनी लैनी wen kexing से नफरत क्यों करती है, लाइक वो उसे पसंद क्यों नहीं करती है, सब कुछ पता चलेगा नेक्स्ट पार्ट में। तो नेक्स्ट पार्ट देखना है तो चैनल के साथ बने रहें। चैनल के साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, कमेंट भी कर दीजिएगा अगर मन हो तो। और हाँ Wangxian फैंस, कमेंट में इन्फिनिटी Wangxian लिखना ना भूलें। वेंसु फैन जय वेंसु लिख दो यार, बस तुम चुपचाप लिख दो और कुछ सवाल ही मत करो मेरे से। और हाँ, मुझे ऐसा लग रहा है ना एंड होते होते कि कहानी थोड़ी सी चीप ही लगी होगी आपको एंड वक्त पे, बट क्या करूँ, मेरी कहानी ऐसी ही चलती है, तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। And bye bye, see you, take care, sayonara, जय वेंजू, इन्फिनिटी Wangxian।